दोस्तों, बहुत टाइम से ये चल रहा था कि 2020 और 21 के एग्ज़ाम होंगे या फिर आगे प्रमोट कर दिया जाएगा। तो इसी के ऊपर एग्ज़ाम कमेटी बैठी थी। एग्ज़ाम कमेटी ने अपने जो डिसीज़न है वो अभी ऑफिशियली नहीं बताया है, बल्कि न्यूज़ के द्वारा पता चला है कि आगे कैसे कैसे एग्ज़ाम का पैटर्न होगा, क्या होगा। तो वही जो न्यूज़ के द्वारा पता चला है वही मैं आपके सामने बता रहा हूँ कि आगे क्या फॉर्मेट होने वाला है, किस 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 के एग्ज़ाम होंगे, किसके एग्ज़ाम नहीं होंगे, किन को प्रमोट किया जाएगा, तो प्रमोट किस आधार पे किया जाएगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि एग्ज़ाम क्या होना है। तो 2020 और इक्कीस के जो एग्ज़ाम है, जो अभी के एग्ज़ाम है, वो होंगे फाइनल सेमेस्टर, ठीक है। जैसे सेमेस्टर अब सेमेस्टर चलने लग गया है तो फाइनल सेमेस्टर जिसका है उसके एग्ज़ाम होंगे। जैसे बीएससी में, ठीक है, बीएससी में कौन सा छठा सेमेस्टर, ठीक है, या फिर जिनके जो ईयरली चलते थे, जैसे बीए एम एस सत्रह, बी ए सत्रह, ऐसे लोग करना, तो उनके क्या होगा, अगर उनका फाइनल ईयर है यानी कि सेकंड थर्ड ईयर है या फिर एम ए में सेकंड ईयर है, ठीक है, तो उनका क्या होगा, एग्ज़ाम होगा, ठीक है। यानी कि जिनके सेमेस्टर है फाइनल सेमेस्टर, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर नहीं फाइनल सेमेस्टर, यानी कि जिनके उस सेमेस्टर के बाद क्या है उनकी डिग्री कंप्लीट होने वाली है, तो उनके एग्ज़ाम होंगे। और वो एग्ज़ाम कैसे होंगे, उसका पैटर्न क्या है, उसका पैटर्न ये है कि ओ एम आर शीट, जैसे हम ऑप्शनल आते हैं ना, तो ऑप्शन में आपको क्लिक करना पड़ता है, आप एग्ज़ाम देने गए होंगे तो उसमें ओ एम आर शीट में भरना पड़ता है कि ए है, बी है, सी है, डी है। तो वैसे ही क्या होगा, ओ एम आर शीट में आपका एग्ज़ाम होगा। एक पेपर में जैसे कि मान लीजिए अगर जैसे न्यूज़ में बताया गया था कि बी ए थर्ड ईयर, मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं बी ए थर्ड ईयर का, अगर बी ए थर्ड ईयर के हिस्ट्री के पेपर में दो पेपर होते हैं आपके, अगर दो पेपर होते हैं तो वो दो पेपर अलग-अलग ना होकर एक ही में ज्वाइंट हो जाएगा, ठीक है। बस उसमें क्या होगा, खंड पेपर में क्या होगा, खंड बांट दिए जाएंगे। पहला खंड जो होगा वो पहले पेपर का होगा और जो, जो दूसरा खंड होगा वो दूसरे पेपर का होगा, ठीक है। ऐसे जिनके तीन पेपर होते हैं उनको तीन खंड में बांट देंगे। पहला पेपर पहले खंड का, खंड का पहला पेपर, खंड गा, खंड खा दूसरा पेपर, खंड गा तीसरा पेपर, ठीक है, ए बी सी करके कर लेंगे। तो जो पहला पेपर होगा यानी कि खंड एक जो होगा, पहला खंड एक और खंड बी, तो खंड ए जो होगा वो एक घंटे का होगा और उसमें चालीस क्वेश्चन होंगे। और ऐसे ही खंड बी जो होगा उसमें भी एक घंटा मिलेगा और चालीस क्वेश्चन होंगे, ऑप्शनल होगा, ठीक है। हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। तो खंड एक में कितने मार्क्स हो गए, अस्सी मार्क्स। खंड बी में कितने हो गए, अस्सी मार्क्स, ठीक है। ऐसे करके अब जैसे अब वो हिसाब से लगा लेंगे कि कितने नंबर का आपको एग्ज़ाम लेना है, ठीक है। ये मैं आपको रफली बता रहा हूँ कि खंड एक में चालीस क्वेश्चन हो गए, जितने आपको मार्क्स का पेपर होगा उस हिसाब से वो खंड में बांट देंगे। दो को, दो नंबर का क्वेश्चन होगा, ऑप्शनल आएंगे, ठीक है। ये आपको करना पड़ेगा।
बस यह याद रखिएगा, जिनका फाइनल सेमेस्टर है, जिनका फाइनल सेमेस्टर है या फिर जिनका सेकंड ईयर है, अगर एमए है तो एमए में सेकंड ईयर, एमएससी है तो एमएससी में सेकंड ईयर, बीएससी है तो बीएससी में थर्ड ईयर, ठीक है। और एमए एमए में कर रहे हैं या एमएससी में कर रहे हैं, अगर फोर्थ सेमेस्टर है तो उनका पेपर होगा, ठीक है। जो यानी कि जिनके सेमेस्टर के बाद या ईयर के बाद उनकी डिग्री पूरी होने वाली है, उनके एग्ज़ाम ज़रूर होंगे, ठीक है। ऐसा न्यूज़ के द्वारा एग्ज़ाम कमेटी ने अपना बताया है। आगे ऑफिशियल लेटर भी आ जाएगा कि ऑफिशियल लेटर में जहाँ लिखा आएगा पूरा कि किस किस ऐसे कैसे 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 करके पैटर्न आएगा, कैसे पेपर होगा, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिएगा, जिनके अभी assignment चल रहे हैं वो मन लगा के assignment दीजिए, क्योंकि जो प्रमोट का आधार है, प्रमोट करने का जो आधार ले रखा है वह है सत्रीय कार्य का आधार पर। सत्रीय कार्य के जो assignment के आपके कार्य चल रहे हैं, आप मान के चलिए अगर आपके assignment पे बीस में से बीस आ जाते हैं, बीस में से उन्नीस आ जाते हैं, बीस में से अट्ठारह आ जाते हैं, तो आपके इसी आधार पर आपको प्रमोट करते वक्त ये नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। तो assignment को मन लगा के दीजिए, अच्छे से पढ़ के दीजिए, क्योंकि जिनके हो गए हैं उन्होंने भी बढ़िया कर रखा है, और जिनके अब होने वाले हैं, ठीक है, दोबारा री अटैम्प्ट ज़रूर करना। री अटैम्प्ट करके क्या पता आपके बीस आ जाए, ठीक है। तो ये ज़रूर करिएगा, क्योंकि सत्रीय कार्य के आधार पर ही प्रमोट किया जाएगा, ठीक है, कि सत्रीय कार्य के assignment में आपके कैसे काम है उसी के आधार पर आपको प्रमोट किया जाएगा। फाइनली बता रहा हूँ कि फाइनल सेमेस्टर, जिनका फाइनल सेमेस्टर है या फिर फाइनल ईयर है, जिसके बाद उनकी डिग्री पूरी होने वाली है, उनके एग्ज़ाम होंगे बस, ठीक है। ऐसा एग्ज़ाम कमेटी ने बताया है, ठीक। एक पेपर अगर किसी के तीन पेपर होते थे, एक मान लीजिए हिस्ट्री में तीन पेपर हो रहे हैं या दो पेपर हो रहे हैं, तो उनका एक सिंगल पेपर होगा, उसी में खंड बांट दिए जाएंगे, खंड का खंड का, ठीक है। एक एक घंटे के होंगे दोनों, एक खंड का एक घंटे का और खंड का बाद एक घंटे का, यानी कि पूरा पेपर दो घंटे का। ऐसे जिनके तीन होंगे उनको दो घंटे में बांट दिया जाएगा कि तीस पैंतालीस मिनट ऐसा है, पैंतालीस मिनट ऐसा है, ठीक है। और, और चालीस क्वेश्चन पहले में आएंगे, चालीस क्वेश्चन बाद वाले में आएंगे, दो नंबर का क्वेश्चन होगा, ठीक है। वो तो एग्जाम कमेटी अपने हिसाब से बांट देगी कि कैसे करके कितना नंबर का लेना है, तो कितने कितने नंबर के हिसाब से बांट दिए जाएंगे। मेन चीज़ ये है कि फाइनल सेमेस्टर या फाइनल ईयर जिनका है उनका पेपर होगा, और जो प्रमोट किया जाएगा उसका आधार है सत्रीय कार्य, यानी कि assignment के कार्य के आधार पर, ठीक है। अब जैसा भी आगे ऑफिशियल लेटर आएगा तो मैं आपको इसके बारे में सारे दे दूंगा कि कैसे कैसे करके क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, ठीक है। बाकी assignment मन लगा के दीजिए, बढ़िया करके दीजिए, क्योंकि इसी के आधार पर प्रमोट होंगे आप, ठीक है। Thank you.